हमारे धर्मों में जो बताया गया है, सारे धर्मों में, हम यहां आपको हिंदू धर्म की चर्चा करी, वो इसलिए करी कि बाकियों में तो ऐसा कुछ नहीं है, इनका ही मजाक क्यों उड़ता है। त्योहारों का देख लो आप, हमारे महादेव शिवजी बन के सड़कों पे भीख मांगते देखे हैं हमने, क्यों नहीं दर्द उठता, क्यों ऐसा होता है? अरे भीख मांगनी तो वैसे किसी से मांग लीजिए, कर्म कर लीजिए, पैसा कमा लीजिए, लेकिन ना जी, तो ये गलत है, ये चीज सही नहीं है। एक बार रामायण चली थी, हमारी श्रद्धा कितनी है वो आपको बताते हैं। तो उसमें वो रामायण सीरियल चला था, बड़े हम श्रद्धा से देखा करते थे सब लोग, लेकिन कई ह- अति कर देते हैं श्रद्धा की, फूलों का हार बना लिया, तो हमने कहा ये क्या करे जा रहे हैं? कहते जी राम जी आएंगे उनके गले में डालेंगे। हमने कहा हैं? कहते हाँ हाँ अभी टीवी पे आएंगे। तो उन्होंने जी बड़ी श्रद्धा से फूलों का वो हार बनाया, जैसे डालने डाल दिया ऐसे वो रावण निकल आया। अब सीरियल में तो चलेगा ना सीन, उनके वजह से तो रुकेगा नहीं। तो अब बताओ हार किसके डाला आपने? तो श्रद्धा है तो आप सही रास्ते पे चल के दिखा दो, राम जी वाले कर्म करके दिखा दो, ये माला डालने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अगर आप कर्म करोगे, कर्मों से पहचान हो जाएगी और लोग पूरी दुनिया मानेगी हमारी परंपरा कितनी स्वस्थ है, हमारी परंपरा कितनी उत्तम है, अति उत्तम है। तो भाई हमारा काम तो प्रार्थना करना है, सबसे प्रार्थना करते हैं कि आप लोग फॉलो करो राम जी को, रावण ना बना करो। नहीं मानते, मजाक समझते पीर फकीरों के वचनों का। और जिस दिन वो समय आ जाता है फिर बोला भी नहीं जाता। संत पीर फकीर किसी को वचन करते हैं, किसी को बात कहते हैं तो मान लिया करो, वो आपके भले की कहते हैं ताकि आपके आने वाले भयानक कर्म कट जाएं। संत बद्दुआ नहीं देते, लेकिन जब आप नहीं मानते वो आने वाले कर्म आपको भोगने पड़ते हैं और आप तकलीफ में आ जाते हैं, दुख दर्द उठाने पड़ते हैं। जब आप बुरा कर्म कर रहे होते हो तब तो फोटो को उल्टी कर देते हो कि ये ना देखना हमारा, हम फिर, और फिर जब जरूरत पड़ती है सीधी कर लेते हो। कई सज्जन ऐसे भी होते हैं, कुछ भी करते रहो वो तो सीधी की सीधी रहनी है। सो भाई हमारी गुजारिश है हम इन त्योहारों को स्वस्थ रूप से मनाएं, इस परंपरा को एक खुशी के रूप में मनाएं। इस दिन रिश्ते जोड़ो, कहने का मतलब जो आपका भाईचारा, आप भाई हैं आपस में मनमुटाव है तो इस दिन वो मनमुटाव दूर कर लो, क्योंकि राम भरत का मिलन तो मशहूर है ही, तो ये है राम जी के चिन्ह पे चलना।